नमस्कार दोस्तों, NLM EDUCATION में आपका हार्दिक अभिनंदन है, स्वागत है। मित्रों, आप जैसे जैसे आज नवीन सिलेबस आ रहे हैं, नए दृष्टिकोण आ रहे हैं, हर सब्जेक्ट में, सामान्य प्रतियोगी परीक्षाओं में, तो हर जगह क्या है, नवीनता आ रही है। आप देखें, चाहे राजनीति विज्ञान देखें या बाकी सब्जेक्ट देखें, सब जगह नवीन नवीन विचारों के नवीन नवीन सारे अध्ययन आपके सामने आते जा रहे हैं। तो जैसा कि मैंने राजनीति शास्त्र में बताया, अभी कॉलेज लेक्चर का सिलेबस आया, उससे पहले नेट का सिलेबस आया, तो उसमें काफ़ी भारतीय राजनीति के बारे में, डायनेमिक अध्ययन के बारे में सिलेबस में टॉपिक दिए गए। तो कुछ नवीन विचारों के नाम भी, नवीन तो नहीं कह सकते, अध्ययन तो हमारे यहाँ लंबे समय से कर रहे हैं। जैसे कि बेसिकली मॉरिस जोन्स ने हमारे यहाँ अध्ययन किया था, माइनर वीनर ने अध्ययन किया था, तो ऐसे Rudolf एंड Rudolf ने भी अध्ययन किया था। Rudolf एंड Rudolf, उन्होंने भी भारतीय राजनीति का अध्ययन किया था। अब ये भारतीय राजनीति के इस प्रकार के अध्ययन कब से शुरुआत हुई है, क्यों शुरुआत हुई, इस पर हम पहले मैं थोड़ी चर्चा कर देता हूँ। एक्चुअली क्या है, पहले तो राजनीति विज्ञान में परंपरागत दृष्टिकोण था, उसी का प्रभाव था सेकेंड वर्ल्ड वार तक। परंपरागत दृष्टिकोण मूल्य नैतिकता पर बल देता था। द्वितीयक आंकड़ों की बात कर, द्वितीयक आंकड़े का मतलब पुराने ऐतिहासिक आंकड़े उठा लिए और उसी के आधार पर काम कर लिए। लेकिन सेकेंड वर्ल्ड वार के बाद राजनीति शास्त्र में व्यवहारवाद का उद्गम हुआ, जिसका जनक डेविड ईस्टन को माना जाता है। तो व्यवहारवाद का उद्गम हुआ तो बहुत सारे नवीन विचारों में अध्ययन पर ज़्यादा बल दिया गया कि हम ज़्यादा से ज़्यादा अध्ययन करें। विशेषकर इसमें प्राथमिक आंकड़ों पर बल दिया गया। प्राथमिक आंकड़ों पर, मानव व्यवहार के अध्ययन पर, दबाव समूहों के अध्ययन पर। प्राथमिक आंकड़े क्या होते हैं? जो मानव अपने ज्ञानेंद्रियों के माध्यम से खुद आंकड़े संकलित करता है, that is the primary data, तो वो प्राथमिक आंकड़े कहलाते हैं। तो बेसिकली प्राथमिक आंकड़ों के अध्ययन पर ज़्यादा बल दिया गया व्यवहारवाद होती, और साथ में कहा गया कि हमें राजनीतिक प्रक्रियाओं का, सामाजिक प्रक्रियाओं का, राजनीतिक सामाजिक प्रक्रियाओं का और समूहों का अध्ययन करना चाहिए, समूहों का अध्ययन करना चाहिए, चाहे दबाव समूह हो, चाहे जातिगत धार्मिक समूह हो, चाहे विभिन्न प्रकार के समूह हो, उनकी राजनीति में क्या भागीदारी है, लोकतंत्र में क्या भागीदारी है, इस प्रकार के अध्ययन प्रारंभ हुए। इसी दिशा में देखते हैं हमारे यहाँ समूह सिद्धांत भी आया था। समूह सिद्धांत तो बेसिकली पहले आर्थर बेंटले ने तो 1908 में चर्चा कर दी थी, लेकिन स्पष्ट व्याख्या उन्नीस सौ इक्यावन में जाकर फिर हुई डेविड ट्रूमैन ने। डेविड ट्रूमैन तो अपनी किताब द गवर्नमेंट ऑफ प्रोसेस उसमें पूरा फिर व्याख्या ढंग से करता है। समूह सिद्धांत भी अब कॉलेज लेक्चर के सिलेबस में जोड़ रखा है, जिस पर हम कभी अगली नेक्स्ट वीडियो में, कभी वीडियो में फिर आपसे व्यापक चर्चा करेंगे। लेकिन आज हम अध्ययन करना चाहते हैं कि व्यवहारवाद जैसे ही आया तो व्यवहारवाद इन बातों पर बल देता था। तो क्या है कि अमेरिका के अंदर इस प्रकार के अध्ययन बहुत ज़्यादा प्रारंभ हुए। तो पहले तो ये लोग मानते थे व्यवहारवादी, भारतीय राजनीति तो धर्म पर आधारित है, मूल्य नैतिकता पर आधारित है, वहाँ अध्ययन करने से कोई लाभ ही नहीं है। लेकिन 1950 के दशक में हमारे यहाँ लोकतंत्र आ गया। फिर उसके बाद विशेष परिवर्तन हुआ चतुर्थ आम चुनाव में, हरित क्रांति के बाद। हरित क्रांति छियासठ में आई थी, सड़सठ में हमारे चौथे आम चुनाव हुए थे। उन आम चुनाव में भारतीय राजनीति में एकदम बदलाव देखा गया। बदलाव क्या देखा गया वो पहले सुनना है कि आपको ध्यान है कि 1950 से छियासठ तक केंद्र में भी कांग्रेस की सरकार थी और अधिकांश राज्यों में भी कांग्रेस की सरकार थी, कांग्रेस का ही बोलबाला था। पहली बार सड़सठ के चुनाव में राज्यों में क्षेत्रीय दल का उद्भव हुआ और हमारे यहाँ कहीं ना कहीं जातिवाद का प्रभाव भी देखने को मिला। जातीय और कृषक समूह ने राजनीति में प्रभावी भूमिका अदा की। इसी कारण से बहुत सारे जो व्यवहारवादी थे या अमेरिका के विद्वान थे जो व्यवहारवाद में आस्था रखते थे, वो भारत में अध्ययन करने के लिए आए। तो बहुत सारे अध्ययन करने के लिए आए, मॉरिस जोन्स भी आए, माइनर वीनर भी आए। इसी दृष्टिकोण में दो महत्वपूर्ण जो थिंकर हैं आज हम उनकी चर्चा करेंगे, जिन्होंने भारतीय राजनीति का, लोकतंत्र का लंबे समय तक अध्ययन किया, वो हैं Rudolf एंड Rudolf. क्या नाम है इनके? Rudolf and Rudolf. तो आपको बार बार Indian government And Politics, भारतीय शासन व राजनीति की किताब में इन दो थिंकरों का नाम मिलता है, Rudolf एंड Rudolf. तो इनके बारे में आज हम अध्ययन करेंगे। इन्होंने भारतीय राजनीति और लोकतंत्र का क्या-क्या अध्ययन किया, क्या-क्या बताया। तो वास्तव में इनके जो विचार हैं वो उत्तर व्यवहारवाद के निकट है, क्योंकि उत्तर व्यवहारवाद वैज्ञानिकता के साथ संस्कृति पर भी बल देता है। तो ये थोड़ा सा ध्यान रखना है। तो Rudolf एंड Rudolf पर हम चर्चा करेंगे। ये दोनों पति पत्नी थे, शिकागो विश्वविद्यालय में पॉलिटिकल साइंस के प्रोफेसर थे और उन्होंने लंबे समय तक भारत में अध्ययन किया था। तो मैं इनके इमेज भी आपको बता देता हूँ। ये सुसान Rudolf हैं, लॉयड Rudolf हैं, Lloyd Rudolph and Susan Rudolph. इन दोनों का जो अध्ययन था भारत में, अध्ययन अद्भुत ही अध्ययन था। तो अद्भुत अध्ययन के कारण आज जो हमारा दृष्टिकोण है, भारत महान है कि नहीं है, वो भी ये बता देते हैं कि भारतीय संस्कृति का उन्होंने गुणगान ही किया था, बहुत प्रभावित हुए थे भारत से। और राजस्थान से तो क्या कहना कि ये ज़्यादातर जयपुर में पसंद करते हैं। कुर्सी भी देख रहे हैं जयपुर की है, महाराजा टाइप लग रही है। तो बेसिकली तो राजस्थान का कला संस्कृति राजस्थान की से बहुत प्रभावित है। दिख भी रहा है पीछे, यहाँ भी चित्र कहीं ना कहीं उदय पैलेस का चित्र दिखाई दे रहा है। तो राजस्थान का कहते हैं राजपूताना संस्कृति, great culture of the India. तो ग्रेट कल्चर हमारी बताई कि हमारे यहाँ त्याग, बलिदान, साहस, इन पर बल दिया है, इन पर ये बहुत ज़्यादा प्रभावित है। और ये अध्ययन करने के लंबे समय तक जयपुर में रहे भी थे। अमर सिंह के साथ इन्होंने काफ़ी पुस्तकों की भी रचना की थी, उन्होंने भी एक डायरी इन पर आधारित लिखी थी।
तो ये अद्भुत अध्ययन था, लेकिन हमें अपना राजनीति और लोकतंत्र पर अपना ध्यान केंद्रित करना है। चलो उस पर ध्यान केंद्रित करते हैं, लेकिन क्वेश्चन कहीं से भी आ सकता है, वो ध्यान रखना है। तो लॉयड इरविंग Rudolf, इनका जीवन काल 1927 से 2016 तक था। ये शिकागो विश्वविद्यालय में प्रोफेसर थे, अमेरिकन ही थे, और इनकी पत्नी है सुसान होएबर Rudolf 1930 से 2015। ये जो सुसान Rudolf है, इनका जन्म तो जर्मनी में हुआ था, लेकिन ये इनकी कर्म भूमि अमेरिका में रही, और Rudolf जो लॉयड Rudolf के साथ फिर इन्होंने शादी भी कर ली थी, और इन्होंने लंबे समय तक चूंकि भारत में अध्ययन किया था, इसलिए भारत सरकार ने 2014 में इन्हें पद्म भूषण पुरस्कार भी दिया था। फिर इन्होंने अनेक ग्रंथों की रचना की है। मैंने कुछ ही ग्रंथ लिए हैं जो महत्वपूर्ण ग्रंथ हैं, तो आप इनको ध्यान रखेंगे। तो मैंने खाली एग्जाम का दृष्टिकोण देखा है कि आज विभिन्न परीक्षाएं आ रही हैं, कॉलेज लेक्चर भी है, नेट भी है, और इनको परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए कि भाई बच्चे को क्या उपयोगी है, तो मैं उन पुस्तकों की चर्चा कर देता हूँ। पहला है the idea of Rajasthan उन्नीस सौ चौरानवे। इसमें तो उन्होंने राजस्थान की संस्कृति के बारे में, यहाँ के मूल्यों के बारे में बताया और इन मूल्यों को अद्भुत ही माना और राजस्थान की विरासत, ऐतिहासिक विरासत सबकी चर्चा की। तो इसमें काफ़ी राजस्थान की प्रशंसा और गुणगान भी किया गया है, और जो इसके लायक है भी राजस्थान, तो वो आपको ध्यान रखना है। दूसरा इन्होंने लिखा living with different difference in India legal pluralism. तो इन्होंने कहा कि भारत में जो रहन सहन का ढंग है, हमारे यहाँ बहुलवाद है। एक तो रहता है एकलवाद, एकलवाद में तो क्या है, संप्रभुता राज्य में निर्मित रहती है। बहुलवाद कहता है कि संप्रभुता विभिन्न समूहों में बटी रहती है, समाज में अनेक समुदाय होते हैं, ये समुदाय सब आपस में सौदेबाजी करके समझौता करते हैं। तो वास्तव में भारत में कहा इन्होंने कि भारत में बहुल संप्रभुता है, अकेले राज्य में निहित नहीं है। यहाँ सामाजिक, सांस्कृतिक, आर्थिक जो समूह हैं कहीं ना कहीं वो भी प्रभावी भूमिका अदा करते हैं, और शक्ति का यहाँ विकेंद्रीकरण है, शक्ति के अनेक केंद्र हैं, ऐसा इन्होंने बेसिकली बताया और कहीं ना कहीं बहुलवादी संप्रभुता की बात की। तो अब संप्रभुता आएगा थ्योरी में, तो संप्रभुता में बहुलवादी संप्रभुता के निकट है। फिर Indian election breaking into the future 2009, इन्होंने भी इन्होंने लिखा कि भारतीय लोकतंत्र में सब बातों पर मतदान होता है, ठीक है, धर्म जाति भी देखते हैं, लेकिन साथ में स्थानीय विकास के मुद्दे भी देखे जाते हैं। राष्ट्रीय से लेकर स्थानीय मुद्दे तक भारतीय मतदाता के दिमाग में रहते हैं। भारतीय मतदाता बहुत ही जागरूक मतदाता है, इसको आप आसानी से नहीं लीजिएगा कि भारतीय मतदाता काफ़ी जागरूक है, इसलिए भारतीय लोकतंत्र का भी विकास सुनिश्चित है। फिर इन्होंने the modernity of tradition political development in India, इसमें इन्होंने लिखा कि भारत में परंपरा और आधुनिकता दोनों का मिश्रण है, परंपरा और आधुनिकता दोनों का मिश्रण है। भारत में परंपरा को भी अपनाया जाता है, आधुनिकता को भी अपनाया जाता है, तो भारत में मिश्रण चलता है दोनों का, ये नहीं कि आधुनिकता की उपेक्षा नहीं की जाती है। अभी हम इस पर और डिटेल से चर्चा करेंगे।
आगे चलकर फिर इनकी अगली किताब थी in pursuit of Lakshmi, political economy of India state. तो भारतीय राज्यों की अर्थव्यवस्था है वो किस प्रकार से चल रही है, राजनीतिक अर्थव्यवस्था हमारी ग्रामीण अर्थव्यवस्था है, ग्रामीण अर्थव्यवस्था में समाज से जुड़ी हुई अर्थव्यवस्था है, उसमें संयुक्त परिवार भी देखने को मिलेगा, जाति सिस्टम भी देखने को मिलेगा, जजमानी सिस्टम भी देखने को मिलेगा, वो जुड़ी हुई है। इसलिए पूरी चीज़ें वहाँ अर्थ, आर्थिक और सामाजिक कॉन्सेप्ट एक ही साथ है। तो ये उन्होंने पूरा बताया कि आर्थिक सामाजिक पक्ष जुड़े हुए हैं, इसलिए भारत आर्थिक रूप से प्रगति कर रहा है, लेकिन समाज के साथ प्रगति कर रहा है और वहाँ सामाजिक बदलाव भी आ रहा है अपनी अर्थव्यवस्था को तेज करने के लिए। तो ये भी उन्होंने बताया। फिर एजुकेशन एंड पॉलिटिकल इंडिया, तो एजुकेशन भी बताया कि एजुकेशन भी काफ़ी हद तक यहाँ काफ़ी निरंतर प्रगति करता जा रहा है, उसमें भारतीय मूल्यों का भी ध्यान किया जा रहा है। फिर basically post modern Gandhi and other essays, इसमें गांधी जी के बारे में इन्होंने काफ़ी हद तक लिखा कि गांधी जी क्या क्या चाहते हैं, गांधी जी के पूरे दर्शन के इन्होंने बताया कि 1909 में गांधी जी जैसे हिंद स्वराज लिखी थी तो उन्होंने उत्तर आधुनिकता की नींव रखी थी, यानी कि उत्तर आधुनिकता की नींव का मतलब आधुनिकता के बाद वाला काल, वैज्ञानिकता आई। आज विज्ञानवाद कहीं ना कहीं आलोचना का पात्र बन रहा है, विज्ञान वरदान है तो अभिशाप भी है, लेकिन आज अभिशाप वाला रोल कहीं ना कहीं ज़्यादा बनता जा रहा है कि विज्ञान का नकारात्मक प्रभाव है उसको ख़त्म करना चाहिए। तो आज उत्तर आधुनिकतावाद में ये कह रहे हैं कि मानवीय मूल्य और नैतिकता और मानवता भी साथ साथ जीवित रहनी चाहिए। तो गांधी जी ने हिंद स्वराज में वो पहले ही कह दी थी। तो इन्होंने गांधी जी की किताब के आठ संदर्भों में चर्चा की थी, तो वो सारी चीज़ें। फिर इन्होंने एक्सप्लेनेशन ऑफ Indian Democracy 2008 50 वर्षीय व्याख्या की थी भारतीय लोकतंत्र की, और बताया था कि भारतीय लोकतंत्र देखो कैसे धीरे धीरे बढ़ा है, तो पूरा इसका विस्तार से चर्चा करने का कार्य किया था Rudolf एंड Rudolf का। अब मैं इनके जो मेन मेन अध्ययन है जो आपके एग्जाम की दृष्टि से उपयोगी हैं उन पर मैं एक बार फिर चर्चा कर देता हूँ। पहला है प्रमुख विचार में, पहला विचार है परंपरा बनाम आधुनिकता। इस पर इन्होंने क्या कहा, देखो जो बेसिकली दृष्टिकोण है कि परंपरा चाहिए या आधुनिकता चाहिए, पश्चिम में कुछ विचारक ऐसे हैं जो ये कहते हैं नहीं, परंपरा को समाप्त करेंगे तभी आधुनिकता आएगी। वो आदर्श पश्चिमीकरण की बात करते हैं, आधुनिकता की बात करते हैं, वैज्ञानिकता की बात करते हैं, जैसे सेलिग हैरिसन, फ्राडा जैसे विद्वान ये बेसिकली कहते हैं परंपरा और आधुनिकता में विरोधाभास है। आप परंपरा को अनुकूल करेंगे तो आधुनिकता को लेके नहीं चल सकते, आपको आगे बढ़ना है तो परंपरा को तो छोड़ना ही पड़ेगा, इसलिए ये लोग तो ऐसा कहते हैं। तो वास्तव में सेलिग हैरिसन फ्राडा ने कहा भी था, क्योंकि भारतीय राजनीति में जाति का, धर्म का जो प्रभाव है उसके बारे में कहा कि भारतीय में जो राजनीति में जो जाति का प्रभाव है वो भारत को टुकड़े टुकड़े कर देगा, भारत में राष्ट्रवाद को समाप्त कर देगा, राज्य निर्माण राष्ट्र निर्माण की समस्या को बढ़ा देगा, ऐसा इन्होंने कहा था।
सैली हैरिसन फ्राडा ने। इन्होंने कहा कि परंपरा अपनाएँगे तो आधुनिकता खत्म हो जाएगी। भारत में जो जातिवाद, धर्मवाद का जो प्रभाव है वो कहीं ना कहीं भारतीय लोकतंत्र को नष्ट कर देगा। तो सैली हैरिसन और फ्राडा जैसे विद्वान तो ये कहते हैं। दूसरी तरफ बाकी विचारक हैं रजनी कोठारी, इकबाल और इसी श्रेणी के विचारक हैं लियोड व सुसान Rudolf. तो ये कहते हैं परंपरा और आधुनिकता दोनों में सामंजस्य भी हो सकता है। विकास की जो सही रूपरेखा है दोनों के समन्वय पर ही निर्भर है कि इसमें परंपरा भी रहे और आधुनिकता भी रहे, दोनों में संबंध मजबूत रहे, तभी विकास बेहतर हो सकता है। तो रजनी कोठारी ने भी कहा कि भारत में जो जातीय धार्मिक समूह हैं, Rudolf एंड Rudolf ने भी कहा भारत में जातीय धार्मिक जो सांस्कृतिक समूह हैं वो दबाव समूह के रूप में काम करते हैं। जैसे पश्चिम में दबाव समूह है तो यहाँ भी दबाव समूह की भूमिका निभाते हैं और लोकतंत्र को कहीं ना कहीं मजबूत करते हैं। जाति के कारण भारत में राजनीतिक गतिशीलता को बढ़ावा देता है, लोग लोकतंत्र में वोटिंग ज़्यादा करते हैं और अपनी मांगों को सरकार तक भी पहुंचा देते हैं। आज जाति कहीं ना कहीं अपने हमारे आर्थिक राजनीतिक हितों के संरक्षण का कार्य भी कर रही है। तो ये इन्होंने पॉजिटिव कहा और कहा परंपरा और आधुनिकता दोनों में समन्वय हो सकता है। तो इन्होंने परंपरा और आधुनिकता में समन्वय पर बल दिया। किस पर बल दिया? समन्वय पर, और कहा कि भारत में दोनों में समन्वय ही चल रहा है। तो कितनी अच्छी बात की इन्होंने कि भारत में परंपरा और आधुनिकता में समन्वय है, भारत में लोकतंत्र बढ़ रहा है, परंपरा के साथ बढ़ रहा है और ये स्थायी विकास का प्रतीक है और भारतीय संस्कृति के अनुकूल विकास है, इनक्रेडिबल डेमोक्रेसी है, श्रेष्ठ डेमोक्रेसी है, ऐसा इन्होंने निष्कर्ष निकाला। दूसरा इन्होंने जो कहा सिविल समाज की संज्ञा दी थी जातीय धार्मिक कृषक समूह को और कहा कि ये दबाव समूह का कार्य करते हैं। बाद में माया चड्डा जो सुधारती थी उन्होंने पूरा Rudolf Rudolf के बारे में अध्ययन करके इस बात की पुष्टि भी की। तीसरा इन्होंने कृषि के बारे में कहा। उन्होंने कहा कि कृषि में भारत में पश्चिमीकरण नहीं अपनाया जा रहा गाँव में, वे पश्चिम की वैज्ञानिकता एकदम कठोर रूप से नहीं अपनाई जा रही, हमारे यहाँ अपनी संस्कृति के अनुकूल आधुनिकीकरण अपनाया जा रहा है। ग्रामीण अर्थव्यवस्था में विज्ञानवाद भी है, आज ट्रैक्टर भी यूज कर रहे हैं, स्प्रिंकल सिंचाई भी कर रहे हैं, उर्वरक भी यूज कर रहे हैं, साथ साथ अपनी संस्कृति को भी बनाए रख रहे हैं। तो बेसिकली भारत में आधुनिकीकरण कृषि कृषि में ज़्यादा हुआ है, इसलिए भारत में स्थानीय जो शासन की राजनीति है उसमें आर्थिक मुद्दे भी हैं, स्थानीय मुद्दे प्रभावी हैं। तो ऐसा इन्होंने अपनी किताब इन पर्सन ऑफ लक्ष्मी में कहा था। इसलिए भारत की राज्यों की अर्थव्यवस्था काफ़ी स्ट्रोंग है, कृषि पर आधारित है, ग्रामीण पर आधारित है और ग्रामीण में दोनों चीज़ें जुड़ी हुई हैं, संस्कृति भी और अर्थव्यवस्था भी। तो इसलिए वहाँ पर ऐसे ही मुद्दे प्रभावी रहते हैं और ये वहाँ के विकास का भी द्योतक हैं। फिर क्या है, अभी 2010 में एक वाटसन इंस्टीट्यूट है, जैसे मैंने बताया है कि व्यवहारवाद की बहुत सारे वहाँ अध्ययन संस्थाएँ हैं अमेरिका के अंदर।
जैसे फोर्ड, कार्नेगी, एप्सा, ऐसे एक इंस्टीट्यूट है वाटसन इंस्टीट्यूट। उसमें एक सेमिनार हुआ था 2010 में, उसका जो टॉपिक का टॉपिक था six decades of democracy India के बारे में, six decades decades of democracy यानी कि भारत के लोकतंत्र के 60 साल। इसमें इसमें उन्होंने कहा कि बेसिकली विकास का मतलब परंपरा को समाप्त करना नहीं है, बल्कि परंपरा और आधुनिकता दोनों का समन्वय करना है। तभी जब सुसान जो Rudolf ये बात कह रही थी, तभी वहाँ के एक विद्वान खड़े हुए, उन्होंने कहा कि आप तो पहली क्लास की बात कर रहे हैं कि भाई यूरोप में भी पहले क्या था, परंपरा थी, धीरे धीरे क्या हुआ, वैज्ञानिकता आया, तो आप तो पहली क्लास की बात करें। तो उन्होंने कहा पहली क्लास के बच्चे को क्लास से बाहर नहीं फेंका जाता, स्कूल से बाहर नहीं फेंका जाता, it is the they are the part of the school, वो भी स्कूल के भाग हैं और वही भविष्य का निर्माण करेंगे। तो बेसिकली क्या है, कुछ चीज़ें, सारी चीज़ों को साथ लेके चलना चाहिए, परंपरा को बिल्कुल समाप्त नहीं करना चाहिए। और आज उत्तर आधुनिकतावाद ने स्पष्ट भी कर दिया है कि परंपरा का भी महत्व है, कि आज जो विज्ञानवाद के कारण अब कोरोना जैसी समस्या आई तो कहीं ना कहीं विज्ञानवाद ने इसको गति बढ़ाई है, हमने अपने पारंपरिक तरीके से इसको निवारण किया है। तो सबका इलाज जो है वो परंपरा से ही संभव है। तो ये बेसिकली आपको ध्यान में रखना है कि परंपरा और आधुनिकीकरण में समन्वय पर बल दिया। फिर इसके बाद हम नेक्स्ट पॉइंट पर आते हैं मित्रों। लोकतंत्र के संदर्भ में इन्होंने मैक्स वेबर की आलोचना की। मैक्स वेबर तो आप जानते हैं जर्मनी के विचारक थे, जिन्होंने नौकरशाही का आदर्श मॉडल प्रस्तुत किया था और उन्होंने कहा था कि हमें संविधान का कठोर रूप से पालन करना चाहिए और निश्चित वेतनमान होना चाहिए। उन्होंने सब अमेरिका को ही आदर्श माना था और कार्ल मार्क्स की भी आलोचना कर दी थी। अमेरिका को पूंजीवाद को ही आदर्श माना था और पूंजीवाद और भौतिकता के अनुरूप ही अपना नौकरशाही का मॉडल प्रस्तुत किया था। संविधान का कठोर रूप से पालन, कि एक ही काम करना चाहिए, दूसरा काम नहीं करना चाहिए। तो बेसिकली उन्होंने पूरा पूंजीवादी लोकतंत्र, भौतिकवादी लोकतंत्र की बात की थी। तो ये इसकी आलोचना करती हैं, वो कहती हैं वो पश्चिम को ही आदर्श मानते हैं और जबकि भारतीय लोकतंत्र तो पश्चिम के साथ साथ परंपरा का भी समावेश होना चाहिए, यानी कि आधुनिकता और परंपरा दोनों के समन्वय में ही विकास संभव है। फिर उन्होंने कहा भारतीय लोकतंत्र सहभागिता और संवाद दोनों पर बल देता है। तो इसके बारे में उन्होंने कुछ एलिमेंट भी बताए कैसे कैसे। कहते हैं पहला तो यहाँ जाति, धार्मिक, कृषक समूहों की भागीदारी बहुल संप्रभुता निश्चित करती है। भारतीय लोकतंत्र में सहभागिता भी है और संघवाद भी है। फिर यहाँ राज्यों का जो गठन होता है वो केंद्र द्वारा थोपा नहीं जाता, बल्कि भाषा, जाति, सांस्कृतिक आधार पर जब मांग होती है तब। तो आपको ध्यान है कि हमारे यहाँ वास्तव में फजल अली आयोग क्यों बना था, जब मद्रास राज्य से श्री रामलू ने कहा था आंध्र प्रदेश को अलग करो। तो हमारे यहाँ जो भी नए राज्यों के लिए अलग से निर्माण के लिए आंदोलन चला है, उसके बाद नए राज्य का निर्माण, उत्तराखंड का भी मांग पहले की, झारखंड की भी मांग पहले चलती रही है।
छत्तीसगढ़ की भी मांग चलती रही है, तो फिर केंद्र ने बेसिकली उसको स्वीकार किया। ये नहीं केंद्र थोपता है हमारे यहाँ, तो हमारा लोकतंत्र बहुत ही श्रेष्ठ है। जब जनता मांग करती है या क्षेत्र विशेष से मांग होती है तभी राज्य का निर्माण हुआ है, ऐसा बेसिकली ये कहती हैं। फिर कहती हैं भारत में बहुदलीय व्यवस्था है, उन्नीस सौ सड़सठ के बाद यहाँ क्षेत्रीय दलों का प्रभाव है। 1989 से तो केंद्र में भी, केंद्र सरकार में भी क्षेत्रीय दलों की भागीदारी रही है, केंद्र में भी गठबंधन सरकार है, वहाँ राष्ट्रीय दल के साथ क्षेत्रीय दल कार्य करता है। इसलिए हमारे यहाँ असली संघवाद है, प्रक्रियात्मक संघवाद है, रियलिटी वाला संघवाद है, ऐसा बेसिकली ये बताती हैं। तो वास्तविकता यह है कि भारतीय लोकतंत्र श्रेष्ठ है, इसमें पश्चिम पर आधारित नहीं है, यह हमारे मूल्य और संस्कृति पर आधारित है, इसमें वैज्ञानिकता का भी साथ साथ समावेश है, ये Rudolf एंड Rudolf कहती हैं। फिर उन्होंने बेसिकली जो पुस्तक लिखी थी उत्तर आधुनिक गांधीवाद, जो मैंने गांधी जी, तो पोस्ट मॉडर्न गांधी जी, उस पर उन्होंने बेसिकली अपने विचार जो व्यक्त किए हैं, क्या क्या किए हैं, वो भी मैं आपको थोड़ा डिटेल में बता देता हूँ। इसमें वो आठ संदर्भ में विचार करती हैं, कुछ महत्वपूर्ण संदर्भ मैंने लिए भी हैं। पहला तो कहती हैं कि बेसिकली 1909 में कि गांधी जी ने हिंद स्वराज पुस्तक लिखी थी। हिंद स्वराज पुस्तक में उन्होंने उत्तर आधुनिकता की नींव रख दी और पश्चिम की आलोचना करके परंपरा को महत्व दिया। गांधी जी ने कहा भी था हमें ट्रस्टीशिप का सिद्धांत अपनाना चाहिए, सर्वोदय की नीति अपनानी चाहिए, किसान वाली खेती वाला सारा नियम अपनाना चाहिए, गाँव को आधार बनाना चाहिए। तो पश्चिम का अंधाधुंधकरण का उन्होंने विरोध कर दिया था। तो उन्होंने कहीं ना कहीं उत्तर आधुनिकता की नींव रख दी थी। फिर गांधी जी की सबसे बड़ी विशेषता है वो आत्म संयम की बात करते हैं कि बेसिकली वो कहते हैं सत्याग्रही के गुण उन्होंने ग्यारह क्या बताए, सत्य, अहिंसा, अस्तेय, अपरिग्रह, ब्रह्मचार्य का पालन करना। तो अस्वाद का ग्यारह ग्यारह गुण बताए थे, अस्वाद भी रहना चाहिए, परिश्रम भी करना चाहिए। तो इस तरीके से उन्होंने आत्म संयम की बात की थी। तो आत्म संयम पर आधारित राजनीति है। राजनीति सामर्थ्य का मतलब जनता को जोड़ने पर ज़्यादा बल, जितना बड़ा जनता जुड़ेगी उतना ज़्यादा विकास अधिक। फिर गांधी जी सत्याग्रह जैसे साधनों को प्रयोग करते हैं, वो किसी को बल द्वारा मनाने की बात नहीं करते, सत्य के लिए आग्रह, हृदय परिवर्तन पर विश्वास करते हैं। तो ये पद्धतियाँ अद्भुत लोकतांत्रिक पद्धतियाँ हैं और राजनीतिक आधुनिकीकरण भी भारत में गांधी जी के अनुरूप हुआ है। अमेरिका में भी आज गांधी को महत्व दिया जा रहा है, बहुत सारे विचारक हैं जो गांधी की पद्धतियों को अनुकरण कर रहे हैं। दो अक्टूबर को तो यूएनओ भी विश्व अहिंसा दिवस मना रहा है। फिर आज गांधीवाद की प्रासंगिकता के भी उन्होंने चर्चा की कि आज पर्यावरण संरक्षण की समस्या हो, चाहे असमानता की समस्या हो, चाहे संघर्ष की समस्या हो, सभी का निदान गांधीवाद के माध्यम से संभव है। इस प्रकार देखें तो Rudolf एंड Rudolf ने भारतीय राजनीति का ये बारे में बताया कि भारतीय राजनीति में परंपरा के साथ आधुनिकता और वैज्ञानिकता दोनों का समावेश है। भारतीय लोकतंत्र अद्भुत है, श्रेष्ठ है और गांधी जी का मार्ग भी श्रेष्ठ है। हम सबको इसी मार्ग का अनुसरण करना चाहिए।
तो मित्रों, तो आज हम Rudolf एंड Rudolf के बारे में इतना बताया है। आगे वाली वीडियो में हम बाकी चीज़ें भी आपको बताएंगे। तो हमारा ऐप भी बहुत जल्द आपके सामने आने वाला है और हम निरंतर नए टॉपिक डालते रहेंगे। बस आपका अपना सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।